बीते 24 मई को गुजरात राज्य के सूरत शहर में एक कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में आग लग जाने की वजह से 22 छात्रों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। आपको बता दें कि इस कॉम्प्लेक्स के ऊपरी भाग में निजी शिक्षा संस्थान चलाया जा रहा था। इस कोचिंग क्लासेस में ना तो फायर अलार्म सिस्टम था और ना ही कोई आपातकालीन स्थिति में बाहर निकलने का पर्यायी रास्ता था। इसी वजह से जब भीषण आग लगी तो जान बचाने के चक्कर में ही बच्चों की जानें चली गई। आग को काबू पाने में भी दमकल की 19 गाड़ियां लगी। vcn news ने इस भीषण हादसे के बाद यह खबर प्रकाशित की थी कि Amravati शहर में भी किस तरीके से गैर नियोजनबद्ध तरीके से निजी शिक्षा क्लासेस चलाई जा रही हैं और वहां पर ना तो कोई फायर अलार्म सिस्टम है और ना ही आपातकालीन स्थिति में बच्चों के बाहर निकलने का कोई पर्यायी रास्ता। अब इस मुद्दे को लेकर महानगर पालिका ने सतर्कता दिखाते हुए शहर के 19 कोचिंग क्लासेस को नोटिस जारी किया है। शहर पुलिस आयुक्तालय में एक बैठक भी ली गई है और इन सभी कोचिंग क्लासेस का जायजा लेने की बात अब कही जा रही है। सभी निजी कोचिंग क्लासेस संस्थानों को नोटिस जारी कर सात दिनों में जवाब तलब किया गया है। आपको बता दें कि अब भी Amravati महानगर पालिका की सीमाओं में 400 से अधिक अनधिकृत कोचिंग क्लासेस चलाए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी महानगर पालिका का फंदा उन पर अब तक कसा नहीं गया है। सुरक्षा की दृष्टि से यह बच्चों और उनके अभिभावकों के लिए जान से जोखिम लेने जैसा है। Bureau report, VCN news.